प्रिय छात्रों नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे Everest coaching centre YouTube channel पे। छात्रों तो आज का मेरा टॉपिक यानी कि क्लास सेवन का है, ठीक है। आज क्लास सेवन का सबसे फर्स्ट नंबर टॉपिक है, उसका नाम क्या है तो पूर्णांक, ठीक है। वह पूर्णांक में क्या क्या क्वेश्चन आता है और पूर्णांक को हम कैसे हल करते हैं, इसका ए टू जेड क्वेश्चन के बारे में हम आपको बताएंगे। इससे पहले एक बात आपको हम बता देना चाहते हैं कि आप बीच में वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, बीच में वीडियो को नहीं रोकिएगा, आप वीडियो को पूरा अंत तक देखें। जो भी वीडियो देखें आप पूरा अंत तक देखें। आपको जो भी टॉपिक से लेकर प्रॉब्लम है, अगर आपको अंत तक प्रॉब्लम फिर बचा ही रह जाता है तो आप फिर हमें कमेंट कीजिए, हम आपके समस्या का समाधान जरूर करेंगे, ठीक है। क्योंकि हम आपके समस्या का समाधान के लिए ही कोई वीडियो बनाते हैं। तो क्या करते हैं, हम आपको क्लास सेवन का जो पूर्णांक है वह इसका आज सबसे फर्स्ट टॉपिक है और क्लास सेवन का यह सबसे फर्स्ट यानी कि चैप्टर भी है, ठीक है। तो आपको इस चैप्टर के बारे में हम आपको पूरा का पूरा आपको सोल्यूशन देंगे। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सभी वीडियो का नोटिफिकेशन फर्स्ट पाने के लिए बगल का बेल आइकन जरूर प्रेस कर देगा। तो चलिए जानते हैं कि पूर्णांकों का जोड़ का यानी कि गुणधर्म क्या होता है और इसका किस किस टाइप का क्वेश्चन आता है और इस सभी क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले कि पूर्णांकों के जोड़ का गुणधर्म यानी कि पूर्णांकों का जोड़ जो होता है उसका कौन कौन से गुणधर्म के द्वारा हम उसका जोड़ घटाव करते हैं। तो उसका दो यानी कि फेमस यानी कि गुणधर्म है जिसको हम क्या बोलते हैं, क्रम विनिमय गुण नियम, ठीक है। सबसे पहला नियम को बोलते हैं क्रम विनिमय नियम, दूसरे को बोलते हैं साहचर्य नियम। यह नियम जो है आपको केवल क्लास एट में, क्लास सिक्स सेवन में ही नहीं छोड़ दिया जाता है, यह आपको क्लास एट में और क्लास नाइन तक यह आपको नियम यानी कि आपको ले चलता है। अगर आप इस नियम को कंप्लीट रूप से कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको फिर क्लास एट में भी आपको इसको देखना नहीं पड़ेगा, क्लास नाइन में भी आपको कुछ ही किसी प्रकार का सोचना नहीं पड़ेगा। तो क्रम विनिमय नियम क्या कहता है, क्रम विनिमय नियम कहता है कि यदि कोई संख्या है, यदि कोई संख्या ए है, ठीक है, हमेशा क्रम विनिमय नियम होगा वह जोड़ के आधार पे होगा। क्रम विनिमय नियम जो कभी भी प्रदर्शित होगा वह जोड़ के आधार पे ही होगा। तो कोई संख्या, क्रम विनिमय नियम कहता है कि यदि कोई संख्या ए है और इसको जोड़ेंगे माइनस बी से, इसको जोड़ेंगे माइनस बी से, तो इसी का बराबर होना चाहिए क्या चीज, यानी कि minus A minus B plus minus B plus A, यानी कि इसी का उल्टा होना चाहिए कि ए कोई संख्या ए में यदि माइनस बी को जोड़ा जाए तो उसी संख्या का उल्टा माइनस बी प्लस ए होगा। साहचर्य नियम क्या कहता है कि यदि कोई संख्या ए है, इसको क्या चीज से जोड़ा जाए, यदि माइनस बी प्लस सी से जोड़ा जाए तो वह संख्या को फिर क्या होगा, माइनस बी प्लस सी बराबर प्लस ए होगा, ठीक है, माइनस बी प्लस सी बराबर ए। तो जिसमें तीन गो को जोड़ा जाए वह साहचर्य नियम होगा, जिसमें केवल दो को जोड़ा जाए तो वह क्रम विनिमय नियम होगा, ठीक है। तो इसमें यही बात कहा है कि पूर्णांकों को जोड़ का जो गुणधर्म प्रदर्शित होता है उसका नाम लिखे। तो इसमें आप देखते होइएगा कि इसमें कई संख्या का जोड़ हो रहा है, यानी कि दो संख्या का जोड़ हो रहा है। क्या क्वेश्चन का है कि पूर्णांकों के जोड़ का जो गुणधर्म प्रदर्शित होता है उसका केवल नाम हमको लिख देना है। तो इसको हम नाम लिखेंगे तो क्या है, पांच प्लस माइनस तीन, यानी कि ए प्लस माइनस बी और फिर क्या है माइनस बी प्लस ए, यही बात ना कहा है। तो इस नियम में देखिए तो यह कौन सा नियम में आया है, केवल दो ही नियम चलता है। इसका बहुत आसान फॉर्मूला होता है कि ए प्लस माइनस बी बराबर माइनस बी प्लस ए बराबर, ठीक है। तो इसमें हम लिख देंगे कि यह जो गुणधर्म प्रदर्शित करता है यह कौन सा गुणधर्म प्रदर्शित करता है, क्रम विनिमय नियम, क्रम विनिमय नियम प्रदर्शित करता है, ठीक है। और यह पूर्णांक का चैप्टर का वन ए जो है उसमें आपको दो क्वेश्चन मिलेगा। तो एक क्वेश्चन जो है क्रम विनिमय नियम प्रदर्शित करता है जिसको हम अभी बना दिए हैं, और आपको जो उसको बनाना है तो वह साहचर्य नियम को प्रदर्शित करता है। उसको आप ध्यान से कंप्लीट रूप से देखिएगा और प्रॉब्लम आता है तो हमें कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। अब दूसरा का क्वेश्चन जो मेरा आया है इस प्रकार से यह आंसर केवल इतना ही लिख देना है कि क्रम विनिमय नियम को यह प्रदर्शित करता है, ठीक है। दूसरा का क्वेश्चन क्या कहा है कि पूर्णांकों का योज्य प्रतिलोम लिखे। यह जो पूर्णांक सब दिख रहा है इसका योज्य प्रतिलोम लिखे। तो योज्य प्रतिलोम क्या होता है, योज्य प्रतिलोम क्या होता है, तो यदि कोई संख्या प्लस में है, योज्य प्रतिलोम होता है जो इसका ठीक प्लस है तो इसका माइनस, इसका माइनस है तो प्लस, यानी कि प्लस का उल्टा माइनस, माइनस का उल्टा प्लस, यानी कि जब कोई अंक को यानी कि संख्या के यानी कि चिन्ह को जब हम उल्टा कर देते हैं तो वही मेरा योज्य प्रतिलोम होता है। जैसे यहाँ पे प्लस दस है, यहाँ पर माइनस दस लिख दिए तो यही इसका योज्य प्रतिलोम हो गया, यही इसका आंसर हो गया। यहाँ पर माइनस तीन है, यदि प्लस तीन लिख दिए तो इसका क्या हो गया, योज्य प्रतिलोम हो गया, ठीक है। यानी कि जो दो जिसमें दोनों को जोड़ने पर जो जीरो प्राप्त कर देना वही इसका योज्य प्रतिलोम होता है। जैसे यहाँ पर दस है और जोड़ेंगे माइनस दस को तो क्या हो जाएगा, दस में से दस यानी कि प्लस माइनस माइनस दस में से दस घट गया तो क्या हो गया, जीरो हो गया। तो यही योज्य प्रतिलोम होता है। तीन में और माइनस तीन, तीन का जो प्लस माइनस करेंगे तो मेरा जीरो आ जाएगा और वही होता है इसका योज्य प्रतिलोम, ठीक है। और जीरो का योज्य प्रतिलोम जीरो ही हमेशा होता है, ठीक है। अब इसमें क्या कहा है कि योज्य तत्समक को पहचाने। योज्य तत्समक का मतलब होता है कि कौन सा संख्या आपको जीरो है, तो जीरो वाला संख्या ही केवल योज्य तत्समक होता है। तो इसमें से आपको यह तो एक दिया है तो योज्य तत्समक तो यह होगा नहीं। दूसरा का अंक जीरो का है तो अभी हम आपको बताए हैं कि योज्य तत्समक जो संख्या होता है वह केवल संख्या जीरो होता है, तो यह इसका आंसर हो जाएगा, यानी कि तीन नंबर क्वेश्चन का आंसर यह डायरेक्ट योज्य तत्समक का यह हो जाएगा। और यह सब माइनस में है तो यह नहीं होता है। एनओटी का मतलब होता है नन ऑफ these, None of these. None of these का मतलब इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन में दिया हुआ इनमें से कोई नहीं भी, लेकिन इनमें से यह है, यानी कि बी नंबर जीरो वाले को हम बोलते हैं योज्य तत्समक। इस प्रकार आपको क्लास एट का जो पूर्णांक का जो चैप्टर होता है यानी कि वन ए, ठीक है, वन ए में केवल इतना ही क्वेश्चन है, इसी कारण आपको हम केवल इतना ही क्वेश्चन का बनाए हैं। और आज फर्स्ट टॉपिक है यानी कि क्लास सेवन का आज हम प्रथम टॉपिक का बनाए हैं, इसी कारण आपको इतना ही वीडियो पे हम आपको कंप्लीट कर रहे हैं। इसके बाद हम आगे प्रत्येक टॉपिक वाइज टॉपिक का क्लास एट का जो मेरा लगभग गणित खत्म होने वाला है और वह गणित कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम क्लास सेवन में अब आ गए हैं और क्लास सिक्स तक के यानी क्लास सिक्स सेवन एट का हम पूरा का पूरा गणित खत्म करेंगे। उसके बाद सारे विषयों को हम लगभग डेली बेसिस पे हम कंप्लीट भी करेंगे, ठीक है। आपको वीडियो अच्छा लग जाए तो जरूर लाइक कर दीजिएगा और शेयर जरूर अपने दोस्तों में कर लीजिएगा ताकि आपके साथ साथ उनका भी कुछ सीखने का मौका मिल जाए, ठीक है। और आप वीडियो चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब कर दीजिएगा इसके बाद हमारा भी एनर्जी होता है, बढ़ता है वीडियो बनाने का कि आखिरकार आप हमारे वीडियो से कुछ सीख रहे होते हैं तो हमको भी थोड़ा सा अच्छा फील होता है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।